हेलो आज हम देखने वाले modeling toolbar में से solid primitive object इसलिए पहले 3D के चार तूलबार लाखे रखता तोल्स, तूलबार, AutoCAD यहां से तूलबार से तूलबार सेलेक्ट कर लिया तूलबार लिया बाद में solid editing तूलबार सेलेक्ट है view और visual style तरसर अगर किसी भी toolbar के left side में लेकर जाते हो तो वो toolbar कौन सा है वो समझ में आ सकता है अब ही 3D पार्ट आची तरह से समझ में आने के लिए पहला view जो रहता है वो isometric में set करना पड़ता है और visual style conceptual या realistic में रखना पड़ता है grid चाहिए तो यहां पर opt कर लिया और autocad वालों ने क्या किया हुआ है पहला अगर 2D का 3D में रुपांतर करना है तो पहला कोई close object बना उसको region करो और बाद में एक श्रूड करो यह procedure है लेकिन autocad वालों ने क्या किया है कि जो frequently use होने वाले object है वो यहां पर बना के रखे हुए है वो अगर लेना है तो यहां पर modeling तुल बार में से हम वो object ले सकते हैं सबसे पहला आता है pyramid ने sorry polysolid जैसा 2D में polyline हो था वैसा 3D में polysolid आता है इसमें यह solid primitive object है कहां तक मिल जाएंगी पिरामिड तक हमको मिल जाएंगी यह फिर सर्पेश तक मिल जाएंगी इसमें हमको सबसे पहला आता है polysolid जैसा 2D में polyline था वैसा 3D में polysolid आता है यहां पर polysolid option लिया यहां पर पहला property बता जाता है हाइट चार का है पॉइंट 25 का है justification center है जैसे पॉइंट क्लिक करते जाएंगे वैसा polysolid यहां पर त्यार होते जाएगा यह भी पॉली लाइन जैसे यह एफट ऑन रहता है तो state direction में वह बना जा सकता है जिस दिशा में बढ़ा है जिसा में कर्चर लेगे कितना लंबा लाइन चाहिए उतना value type किया वैसा फिकिक्स लंबाई का पॉली-solid यहां पर बना जा सकता है यहां पर कितना चे का बनाना है यहां पर कितना बनाना यहां Ellis यहां पर और बनाना यह सकता है अगर यहां पर बनाई जा सकती है वैसा पॉलिस वाली आप यहां पर बना सकते हो एफट आफ रखा जाते तो लाइन को कैसा भी मोडा जा सकता है इसका इस्तेमाल वाल्ट वगरा तयार करने के लिए किया जा सकता है इसके भी कुछ आप्षेन से पहला आप्षेन आता है अबजेक्ट पास समझो यहां पर कोई पॉली लाइन बनाया या फिर रेक्टेंगल बनाया इसका रूपांतर अगर पॉली सॉलिड में करना है तो यह पर पॉली सॉलिड कमांड लिया यहां पर अबजेक्ट ऑप्षेन लिया यह पॉली लाइन से लेक्ट तो इसका रूपांतर पॉली सॉलिड में किया जा सकता है या फिर पॉली सॉलिड ऑप्षेन लिया अबजेक्ट ऑप्षेन लिया यह रेक्टेंगल से लेक्टे तो इस करना है तो पॉइंट करना है तो हाइट यहां पर बढ़ा हुआ दिखा जा सकता है अगला अप्शन आता है जस्टिफाइब अगर लेफ्ट रखा तो लेफ्ट का एज वैसा ही रहता है करश जो है वह पॉली सॉलिट के लेफ्ट पर सेट रहता है जस्टिफाइब अगर राइट रखा तो करश जो सॉलिट के और पॉली सॉलिट मोरते बग राइट का एज फिक्स रहता है बाकी केस अपनी पॉजिशन बदलते रहते हैं तो वैसा पॉली सॉलिड आप यहां पर बना सकते हो इसका इस्तिमन प्लान में वाल्स वगरा तैयर करने के लिए या फिर कंपाउंड वाल्स तैयर करने के लिए किया जा सकता है आगला आता है बॉक्स कमांड पहला रेक्टेंगल बनाओ रीजन परो इसे सकते हो यहां पर बॉक्स कमांड लिए यहां पर लेंद फिट्स सेट करने जाएंगे तो वह प्रॉपरली सेट नहीं होता इसे अच्छान कि अब जब ही other corner point पूछता है तो add rate x, y से दे सकते हो add rate x 10 का रखा और y 5 का रखा और height 3 का रखा तो वैसाद 10 by 5 by 3 का box यहां पर बना जा सकता है rectangle बनाओ region करो, extrude करो कम हो जाता है जो frequently use होने वाले shapes है और autocad वालों ने primitive object करके बना के रखे हुए है अगला आता है page, page जो रहता है वो part को support करने के लिए काम आता है ज्यादा तर mechanical में इस्तिमाल होता है यहां पर page कमाण लिया, first corner point कि दर भी click किया यहां पर भी length width set करने जाएंगे तो properly set नहीं होता है तो directly दुसरा corner point देना है तो add rate x, y से दिया जा सकता है x समझो यहां पर 10 का लिया, width y समझो 3 का लिया, height जो रहता है वो z axis पर रहता है वो कितना है समझो 5 का लिया, यहां पर page को taper रहता है, वो taper हमेशा x axis पर रहता है start point इधर से click किया तो इधर से height चल हो जाता है, अगर start point इधर से click करते थे इधर से click करते थे तो इधर से height चल हो जाता है यहां पर page command लिया, first corner point लिया, directly दुसरा corner point देना है तो add rate लिया, यह minus में देना है minus value दिया, minus 10, minus 3 यहां पर minus 3 लिया, और height यहां पर 5 कर लिया यहां पर table यह corner से लिया थे तो इधर से height चल हो जाता है नहीं तो फिर दूसरा रास्ता है कि triangle बना हो, region करो और extrude करो, वैसा करना पड़ेगा अगला आता है box command, sorry, cone command, नीचे circular base और उपर point लिया, तो cone का इस्तिमाल किया सकता है center point के लिए center point लिया, base radius समझो कितने का रखना है, 2 का रखना है height कितने का रखना है, समझो 6 का रखना है, वैसा cone यहां पर बना जा सकता है नहीं तो यह shape बनाना काफी मुश्किल हो जाता था यहां पर cone के भी कुछ options आते है, 3P लिया तो 3 point में से जाने वाला cone तयार होता है 2P लिया तो 2 point में से जाने वाला नीचे का circle तयार होता है, 10-10 radius मतब 2 line को tangent और given radius का circle यहां पर बना जा सकता है यहां पर center point लिया, diameter समझो यहां पर 3 का लिया अगर yeah, If axis end point लिया तो horizontal में तयार होता है यहां पर asks end point,ذो यहां पर horizontal में तयार होता यह कितने का शे का रकना है समझो 6 का रखना है, वैसा रिपों वर्रेटिकल की जगह horizontal में तयार होता है वैसे ही, यहां way West radius नीच एलिया 3 का लिया, height यहां पर यहां पर भी टॉप रेडियस अलग यहां पर टॉप में पॉइंट टैर हो रहा है पॉइंट की जगह रेडियस टैर करना है तो टॉप रेडियस लिया टॉप रेडियस समझे एक का लिया और हाइट यहां पर समझे पाच का लिया तो उपर यहां पर पॉइंट की जगह अगला आता है स्पियर सेर्कुलर शेप अगर बनाना है तो स्पियर का इस्तिमाल किया सकता है सेंटर पॉइंट के लिए सेंटर पॉइंट लिया रेडियस यहां पर तीम का लिया तो वैसा स्पियर यहां पर त्यार किया सकता है इसलेंडर बनाना है शॉटर्टक टी सीवा-ई-ल सेंटर-पोइंट लिय कं लिया वाउंड उतर समझें यहां पर इंट इंट शेका रुखना इनप तो वैसे सीडेंडर यहां पर बनाया सकता है ते इने ऑला सिलेंड़ बनाना तो 3P लिया सिलेंडर बनाना तो 2P लिया दो लाइन को टैंजेंट्न और य Vander ये इनग सट्रींड बनाना तो 1010 aneous वगरग लिए जा सकता है, elliptical शेप में बनाना तो elliptic vital शैफ लिंग जा सकता है यह माइनर रेडियस वगरा दिया जा सकता है और हईट कितने का रखना है सब्सक्राइब कर रखना है वैसा एलिप्टिकल शेप में भी सिलिंड्र आप बना सकते हैं वैसा जरूवत नहीं पड़ता है करना है अगला है टोरस ट्यूंग जासा आपकर बनना तो टोरस का mental कि यहां पर सेंटर पॉंट एक मेंजर रेडियस और ट्यूब रेडियस देना पड़ते हैं पहला center point किया major radius कितने का रखना है समझो 5 पर रखना है और tube radius कितने का रखना है समझो 0.2 का रखना है वसा major 5 radius और बाद में tube radius 0.2 का है वसा torus यहाँ पर बना जा सकता है पिरमीड अगर बनाना है नीचे polygon और उपर point डेना है तो pyramid लिया जा सकता है center point के लिए center point के लिए base radius समझो यहाँ पर दो का लिया height कितने का रखना है यहाँ पर भी side की संख्या 4 है sides की संख्या कम जादा करने तो वैसा कम जादा किया सकता है यहाँ पर default side की संख्या पहले property बताता है sides की संख्या 4 है वह कम ज़्यादा करना है तो साइड पर क्लिक करके कम ज़्यादा किया सकता है लाइन का लंबाई वगरा सेट करना है लाइन का लंबाई दिया है तो एज आप ले सकते हो सेंटर पॉंट के लिए सेंटर पॉंट लिए यहां पर बेज रीडिस मतलब कौन से रीडिस के अंडर बैटना चाहिए रीडिस आप दे सकते हो समझो रीडिस दो का रखा और यहां पर हाइट कितने का रखना है यहां पर भी एक्सिसेंट पॉंट लिया तो वह होरीजोंटल में त्यार होता है टॉप में भी पॉंट की जगह सेर्कल वगरे शेप बनाने तो टॉप रीडिस वगरे दिया जा सकता है तो नीचे канале और विएंड यहां पर त्यार किया जाएगा बाइद चार सपोलिगॉइंड यह फेंड पिरामिद किमांड लिए साइड की संख्या बढ़ा निया है तो सब्लिक क्लिक कहा सेंट के लिए शेंटाव सेंटर पॉक्ष यहां पर पॉलिग्रावन ऑर अगला है है हेलिक्स कमंड सर्कुलर शेप अगर बनाना है तो हिलिक्स का इस्तिमाल किया सकता है पहला इसका प्रॉपर्डी बताता है नम्बर अफ टरंस टीन है ट्विस्ट काउंटर क्लॉक को जाए अगर उपांतर करना है तो पहला एक छोटा सर्कल बना लिया इसका 3D में अगर उपांतर करना है पहला इसको रिजन करना पड़ेगा रेजन डा है पर क्लोज ऑबजेग्ट पर हो आप रेजन कर सकते हैं अभी यह ऑबजेट इस पाथ को सर्म मट्र एड करते जाना है तो यहाँ पर सुट जा सकता है Swift command लिया Select object to shift के लिए यह region की object select एंटर किया आपके लिए यह apartments गिया तो इस पात के हम उसरों सब अटेल एड़ करते जाएगा इस तरह 2D-E-Hilix का 3D-E-Hilix में पूंत्राप कर सकते हैं अगला आता है planar surface यहां पर first corner लिया और यहां पर second corner लिया तो उन दो corner के बीच में यहां पर surface ट्यार किया सकता है इसको सिर्फ length और width रहता है इसका ठीकने 0 रहता है helix का इस्तिमाल spring वगड़ा तैयर तमी के लिए या फिर threads वगड़ा कट करने के दिखाने के लिए किया जा सकता है यह था primitive object